आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Why is Physalia called Portuguese man of war? पूछा गया है physalia को portuguese-man of war क्यों कहा जाता है। तो पहले बात करते हैं physalia का, जो कि किसके अंदर आता है, तो ये फाइलम नीडरिया के अंदर आते हैं। और इनको portuguese-man of war क्यों कहा जाता है, क्योंकि इनका जो पॉलिप फॉर्म होता है, जो अटैच्ड फॉर्म होता है, वो क्या करता है, वो एक गैस फील्ड ब्लैडर फॉर्म करता है। और ये ब्लैडर जो है वो क्या करता है, वो वाटर के अपर सरफेस में दिखाई देता है। और वाटर के अपर सरफेस में जब ये दिखाई देता है तो दूर से ये देख के लगता है या फिर ये रिजेंबल करता है शिप को, जो कि पोर्तुगीज या फिर शिप ऑफ पोर्तुगल है। और पोर्तुगल के शिप से इसका सेम स्ट्रक्चर होने के कारण इसको portuguese-man of war कहा जाता है, क्योंकि इनका शिप जो था वो पोर्तुगल के वॉर के टाइम में यूज हुआ था और उसी शेप के स्ट्रक्चर में ये नीडरिया जो कि, अ, physalia है वो दिखाई देता है। मान लीजिए ये स्ट्रक्चर है और ये उनका गैस फील्ड ब्लैडर है जो कि वाटर के अपर सरफेस में दिखाई देता है और इसी वजह से इसका जो अपीयरेंस है वो एकदम से वो वॉर के शिप जैसा है जो कि पोर्तुगल में यूज हुआ था। और इसी वजह से इनका रिजेंबल करने के वजह से इनका जो स्ट्रक्चर है और इनका नेम जो है वो portuguese-man of war पड़ा है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।